नमस्कार। हिंदी साहित्य की इस कक्षा में आप सबका स्वागत, अभिनंदन। मैं डॉक्टर गजादान चारण, सह आचार्य राजकीय महाविद्यालय सुजानगढ़। आज हम हिंदी साहित्य प्रथम प्रश्न पत्र से घनानंद, जो प्रेम की पीर के कवि माने जाते हैं, रीति मुक्त काव्यधारा के प्रमुख रचनाकारों में से एक घनानंद, उनकी रचनाओं में से आपके पाठ्यक्रम में कतिपय कवित और सवैये लगाए गए हैं। उनकी व्याख्या, उनका संदर्भ, उनके विशेष, उसकी जानकारी आज हम उसका अध्ययन हम करेंगे। आप और हम सब जानते हैं कि रीतिकालीन काव्य, हिंदी का जो रीतिकालीन काव्य है उसका अध्ययन जब हम करते हैं तो तीन प्रकार की काव्यधाराएं रीतिकालीन काव्य में देखने को मिलती है। पहली रीतिबद्ध काव्यधारा, दूसरी रीति सिद्ध काव्यधारा और तीसरी रीति मुक्त काव्यधारा। रीतिबद्ध जिसमें रीति सिद्धांतों का प्रतिपादन करने वाले आचार्य हैं केशवदास, सेनापति, पद्माकर इत्यादि, जिन्होंने रीति ग्रंथों का, लक्षण ग्रंथों का सृजन किया, उनकी व्याख्या की, उन सिद्धांतों का प्रतिपादन किया, वे रीतिबद्ध कवि कहलाए। दूसरे रीति सिद्ध हैं जिसमें बिहारी का नाम आता है। वो ऐसे काव्य लिखते हैं जो रीति सिद्धांतों का पालन तो कर लेते हैं, स्वतः सिद्धि प्राप्त हो गई उनको, इसलिए रीति सिद्धांतों का पालन तो स्वतः अनायास ही हो जाता है, पर वो रीति सिद्धांतों की व्याख्या कहीं नहीं करते। ऐसे रचनाकारों का एक समूह है जिसमें बिहारी प्रमुख है, ये रीति सिद्ध कहलाए। और तीसरा रीति मुक्त काव्यधारा है। इस काव्यधारा के रचनाकारों में मुक्त भाव से कविता में अपने हृदय की भावनाओं को व्यक्त करते हैं। उनमें प्रमुख स्थान पर घनानंद है, आलम है, बोधा है, ठाकुर है, इन लोगों के नाम आते हैं। तो आज हम जिन घनानंद का अध्ययन करेंगे, जिनकी कविता का अध्ययन करेंगे, ये घनानंद रीति मुक्त काव्यधारा के सबसे प्रमुख कवि हैं और रीतिकाल में अपना एक विशिष्ट स्थान रखते हैं। घनानंद ऐसे कवि हैं जो अपने हृदय की पीड़ा को पूरी मार्मिकता के साथ अपने काव्य में व्यक्त करते हैं। घनानंद के जीवन से जुड़ी बहुत सी किंवदंतियां प्रचलित है, बहुत सी बातें प्रचलित है। किंवदंती का मतलब हो गया किम वदंती, लोग क्या क्या कहते हैं, लोक में उनके बारे में कुछ धारणाएं, कुछ बातें, कुछ प्रवाद प्रचलित रहते हैं। एक ऐसी किंवदंती है कि घनानंद मुगल सम्राट मोहम्मद शाह रंगीले के दरबार में मीर मुंशी हुआ करते थे और उनके दरबार में, यानी कि मोहम्मद शाह रंगीले के दरबार में एक नर्तकी थी सुजान नाम की।
घनानंद उस नर्तकी के रूप सौंदर्य से मोहित थे, उस पर आसक्त थे। दरबार में मीर मुंशी के रूप में उनके प्रभाव से लोग जलते हैं। या आप देखते हो कि सामूहिक रूप से जब काम करते हैं, साथ में काम करते हैं किसी सार्वजनिक स्थल पर, सार्वजनिक संस्थान में, तो लोगों को अपने साथ वाले किसी व्यक्ति के प्रभाव क्षेत्र को बढ़ता हुआ देख करके स्वाभाविक रूप से ईर्ष्या होनी शुरू हो जाती है। तो मोहम्मद शाह रंगीली के दरबार में घनानंद मीर मुंशी के रूप में बड़ी श्रेष्ठ प्रसिद्धि प्राप्त कर रहे थे, प्रभावशाली बनते चले जा रहे थे। इससे उनके साथ वाले लोगों को इनसे स्वाभाविक रूप से जलन होने लगी, ईर्ष्या होने लगी, डाह होने लगी। वो घनानंद को नीचे दिखाना चाहते थे, उनके प्रभाव क्षेत्र को कुछ कम करना चाहते थे और बादशाह के सामने, सम्राट के सामने घनानंद की तोहीन करने के लिए उतारू थे। ऐसे में माना जाता है कि एक दिन, चूंकि घनानंद बहुत अच्छे गायक थे, बहुत अच्छा गाते थे, लेकिन सार्वजनिक रूप से गाते नहीं थे, अपने हिसाब से स्वांतः सुखाए गाया करते थे। एक दिन दरबारियों ने ये षड्यंत्र रचा और कहा कि घनानंद का गायन बहुत अच्छा है और सम्राट से कहा कि आप घनानंद से गाने के लिए आग्रह कीजिए, ये ध्रुपद सुनाए, ध्रुपद गा करके सुनाए, ऐसा आग्रह सारे दरबारियों ने सम्राट से किया। सम्राट ने घनानंद से आग्रह कर दिया कि सुनाइए, लेकिन घनानंद ने आग्रह को माना नहीं। बादशाह की आज्ञा को घनानंद स्वीकार नहीं कर रहे हैं। दरबारियों ने कहा कि यदि सुजान कह दे तो फिर घनानंद गाएंगे। ये षड्यंत्र यहां से शुरू हुआ। यानी मोहम्मद शाह रंगीला कहता है घनानंद से कि आप ध्रुपद गाएं। घनानंद ने कहा नहीं, मेरा मूड नहीं है, मैं नहीं गा सकता, माफ करें, और कोई काम बताएं। वो टाल देते हैं। लेकिन दरबारियों ने यहां से षड्यंत्र का पासा फेंका और कहा कि यदि सुजान आग्रह करे तो फिर घनानंद गाएंगे। घनानंद को लगता था कि सुजान ऐसा आग्रह, ऐसा अनुरोध उससे नहीं करेगी, लेकिन सम्राट के कहने से, दरबारियों के कहने से सुजान ने घनानंद से आग्रह कर दिया, अनुरोध कर दिया और उन्होंने कहा घनानंद जी सुनाइए, ध्रुपद सुनाइए, मेरा आग्रह है आपसे। और चूंकि वो उस पर आसक्त थे इसलिए घनानंद सुजान को मना नहीं कर सके। यद्यपि उनको आघात पहुंचा, उनकी इच्छा के विपरीत ये काम हुआ, लेकिन चूंकि प्रेम तो प्रेम होता है, इसलिए उन्होंने सुजान की बात को टाला नहीं और ये भी नहीं सोचा कि बादशाह इससे कितने नाराज होंगे, क्योंकि बादशाह का हुक्म आपने टाल दिया और सुजान के कहने से आप वहीं गा रहे हैं, उसी दरबार में, उसी सम्राट के सामने गा रहे हैं, तो इसका भावी परिणाम क्या होगा इसकी चिंता किए बिना उन्होंने बादशाह की तरफ, सम्राट की तरफ घूम करके बड़ी तन्मयता के साथ में ध्रुपद गाया।
गायन की जितनी प्रशंसा की जाए उतनी कम है, लेकिन बादशाह ने इसे अपना अपमान समझा। दरबारी अपने षड्यंत्र में कामयाब हुए और इसका परिणाम ये हुआ कि घनानंद को तत्काल मोहम्मद शाह रंगीले के दरबार से बर्खास्त कर दिया गया, निकाल दिया गया, देश निकाला दे दिया गया। यहाँ भी घनानंद को कोई निराशा नहीं हुई, लेकिन घनानंद को निराशा अगले पल हुई। घनानंद ने सोचा कि जो सुजान मुझसे प्यार करती हैं, उसने मुझसे इस भरे दरबार में गाने के लिए कहा और मैंने बादशाह की आज्ञा भी नहीं मानी, लेकिन सुजान के आग्रह को मैंने ठुकराया नहीं और गाया है। तो कमोबेश सुजान मेरे साथ चलेगी तो कोई बात नहीं, कौन से दरबार की बात है, जहाँ राम वहाँ सिया, जहाँ राम वहाँ अयोध्या, कोई बात नहीं, राम सिया साथ में हो तो अयोध्या ही है। लेकिन घनानंद का ये मानना भी गलत निकला। घनानंद ने जब सुजान से कहा कि चलो सुजान, इस दरबार में हमारा कुछ भी काम नहीं है, हम चलते हैं, जहाँ ईश्वर रखेगा वहाँ हम रहेंगे, हम साथ में रहेंगे तो हमें कोई ऐतराज नहीं होगा, हमें कोई दुविधा नहीं होगी। लेकिन घनानंद को यहाँ बड़ा आघात लगा और सुजान ने साथ में चलने से मना कर दिया। घनानंद ने कहा कि हम प्रेम करते हैं, इसलिए प्रेम करने वाले बिछुड़ते नहीं हैं, साथ चलेंगे, सुख दुख की चिंता नहीं करेंगे। सुजान ने कहा कि आपका भ्रम है, आप ये एक पक्षीय प्रेम है आपका, आप मुझसे प्रेम करते हैं, मैं मेरे काम से प्रेम करती हूँ, मेरा काम है दरबार में नृत्य करना, सम्राट की आज्ञा का पालन करना, मैं अपने कर्तव्य का पालन कर रही हूँ, आप उसे क्या समझते हैं आपकी मर्जी है। इसलिए सुजान घनानंद के साथ नहीं गई और घनानंद आहत हुए, बेचैन हो गए, विचलित हो गए, पागल की तरह आचरण करने लगे, उनकी जीवन दृष्टि बदल गई। वे वहां से वृंदावन चले गए, मोहम्मद शाह रंगीले का दरबार छोड़ करके वृंदावन चले गए और वहां कृष्ण की भक्ति में निमग्न हो गए, लीन हो गए। कहते हैं कि चैतन्य संप्रदाय में वो दीक्षित भी हुए, लेकिन ऐसा प्रामाणित करने वाला कोई तथ्य मिलता नहीं है। यह निश्चित है कि घनानंद ने कृष्ण भक्ति को स्वीकार कर लिया था। कृष्ण भक्ति विषयक उनके कवित्व मिलते हैं। दरबार छोड़ने के बाद वे सुजान के विरह में तड़पते रहे। यद्यपि सुजान ने उनसे उनकी अपेक्षा के विपरीत आचरण किया, उसके बावजूद घनानंद कभी भी जीवन भर आजन्म मृत्यु पर्यंत सुजान को भुला नहीं पाए। उसके विरह में काव्य सृजन करते रहे। हर कवित्व में वे सुजान को सुजान, जान इन नामों से पुकारते रहे, संबोधित करते रहे और कवित्व सब ये लिखते रहे। माना जाता है कि नादिर शाह के आक्रमण के समय जब कत्ले आम हुआ तो उसमें घनानंद भी मौत के शिकार हो गए और ऐसे इसे एक प्रेम की पीर के कवि, क्योंकि उन्होंने विरह को अधिक सहन किया, विरह में तड़पा, वो हृदय शुद्ध प्रेमी हृदय विरह की आग में जलता रहा और एक दिन कत्लेआम में वो ईश्वर के दरबार में पहुंच गया। इस संसार से यही लीला उसकी समाप्त हुई।
शुद्ध कवि के रूप में घनानंद की अपनी पहचान है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार सुजान सागर, विरह लीला, कोक सागर, रसकेलिवल्ली, कृपानंद आदि काव्य ग्रंथ घनानंद कृत हैं, उनका उल्लेख मिलता है। घनानंद कवित्त शीर्षक से प्रकाशित ग्रंथ में उनके कवित संकलित हैं। उनके असली नाम को लेकर भी विद्वानों में मतभेद हैं, क्योंकि कविता में कहीं घनानंद तो कहीं आनंद घन लिखते हैं। कुछ लोग मानते हैं उनका नाम आनंद घन था, कुछ घनानंद मानते हैं, लेकिन हमें ये मानना चाहिए कविता छंद के बंध में आबद्ध होती है, इसलिए वहाँ घनानंद करने में यदि छंद में अवरोध आता है तो वहाँ आनंद घन कर दिया गया। ऐसे सब जगह पे बहुत से कवियों ने ऐसा प्रयोग किया है। राजस्थानी के आधुनिक राजस्थानी के वीर रसावतार सूर्यमल मीसण ने भी अपने नाम को जहाँ जहाँ छंद में कहीं पर आवश्यकता पड़ी तो वो सूर्यमल थे, उन्होंने सूरजमल नाम भी काम में लिया है, सूर्यमल भी काम में लिया है, और कुछ जगह उन्हें ज़रूरत पड़ी तो अर्क, अर्क भी सूर्य का पर्यायवाची, तो अर्कमल्ल नाम से भी लिखा है। तो ये ये कवियों ने छंद में आबद्ध रहने के लिए, छंद की लयबद्धता को बनाए रखने के लिए, छंद के मात्रिक और वर्णिक विधान को बनाए रखने के लिए इस तरह से नाम परिवर्तन की परंपरा रही है। तो घनानंद ने भी आनंद घन और घनानंद दोनों लिखे हैं, तो उनका नाम घनानंद ही था, ऐसा मेरा मानना है। घनानंद ने अपने काव्य में प्रेम, सौंदर्य और विरह का बड़ा सूक्ष्म, मार्मिक और उत्कृष्ट वर्णन किया है। उनके काव्य में विरह की प्रधानता है। वस्तुतः घनानंद का काव्य विरह काव्य ही है। विरही हृदय की विभिन्न दशाओं एवं अनुभूतियों की व्यंजना उन्होंने अत्यंत कोमल और उदात्त भाव से की है। घनानंद प्रेम के कवि हैं, ब्रजभाषा में प्रवीण हैं और स्वच्छंद स्वभाव के हैं। प्रेम की पीर या व्यंजना बेजोड़ है। लाक्षणिक मुहावरे और उनके प्रयोग में पुष्ट उनकी जो काव्य भाषा है बहुत उत्कृष्टता के साथ में पाठक को मोहित करती है। कविता का मर्म प्रेम की पीर का अनुभव कराने वाला ही समझ सकता है। इसलिए घनानंद को समझने के लिए आपके पास में वो प्रेम को महसूस करने वाली, देखने वाली दृष्टि होनी चाहिए। वे रीतिकाल के अन्य कवियों के समान आचार्य बनने और लक्षण ग्रंथ रचने के प्रलोभन में नहीं पड़े। विशुद्ध प्रेम की मार्मिक व्यंजना में ही उनकी रुचि थी। अपनी प्रेमिका के नाम को उन्होंने अपने आराध्य कृष्ण का नाम मानकर कृष्ण प्रेम को ही परवर्ती जीवन में महत्व दिया। वे सच्चे प्रेम पथिक थे जिन्होंने प्रेम को ही भक्ति के रूप में व्यक्त किया। ये घनानंद का संक्षिप्त का परिचय हमारे विद्यार्थी ध्यान में रखें। अब हम आपके पाठ्यक्रम में जो घनानंद के कवित लगते हैं उनको पढ़ते हैं, उनकी व्याख्या। पहला शुरुआत के दो कवित हैं, वो आपके कवि प्रशस्ति नाम से हैं। प्रशस्ति कहते हैं कवि की प्रशंसा। कवि प्रशस्ति के दो छंद, दो सवैये आपके पाठ्यक्रम में लगाए गए हैं। कवि प्रशस्ति के मतलब है कि घनानंद का परिचय करवाते हुए अन्य कवियों ने घनानंद के लिए लिखा, आलोचकों ने घनानंद के लिए लिखा, दूसरे रचनाकारों ने, पाठकों ने, सामान्य समाज ने, जिन जिन ने घनानंद को पढ़ा उन्होंने घनानंद के विषय में घनानंद की प्रशंसा करते हुए, प्रशस्ति करते हुए लिखा।
ये जो कवित है, आप पहले कवित सुने, फिर इसकी व्याख्या देखें। ये घनानंद का परिचय है, घनानंद की प्रशंसा है, उनकी उत्कृष्टता का अभिनंदन है। नेही महाब्रज भाषा प्रवीण ओ सुंदर तानी के भेद को जाने। सवैया पढ़ने की सवैया की लय ये है। हमारे विद्यार्थी इसको भी साथ साथ में पढ़े। कविता को पढ़ना यदि आपको सही से नहीं आया तो कविता का भाव है वो हृदयंगम आप नहीं कर पाएँगे। इसलिए कविता को पढ़ना भी उसी रिदम में है, उसी लय में पढ़ना है। नेही महाब्रज भाषा प्रवीण ओ सुंदर तानी के भेद को जाने, जोग विजोग की रीत में कोविद भावना भेद स्वरूप को ठाने, चाह के रंग में भीजो ही यो बिछुरे मिले प्रीतम शांति न माने, और भाषा प्रवीण सुछंद सदा रहे सो घन जी के कवित्व बखाने। लिखने वाला रचनाकार कहता है कि घनानंद के कवितों को वो ही बखान सकता है। घनानंद की कविता का बखान, घनानंद की कविता की व्याख्या, उनकी विशेषता, उनकी विशिष्टताओं को वही व्यक्ति वर्णित कर सकता है जिनके पास में क्या क्या हो। ने ही महा ब्रज भाषा प्रवीण और सुंदर तानी के भेद को जाने। क्योंकि घनानंद नेह के कवि हैं, प्रेम के कवि हैं। इसलिए जो व्यक्ति उस प्रेम की कविता को बखान करना चाहता है, व्याख्यायित करना चाहता है, वो महान नेही होना चाहिए, स्नेहिल होना चाहिए, प्रेमी होना चाहिए। नेही महा, महान स्नेह रखने वाला व्यक्ति हो। ब्रज भाषा प्रवीण, ब्रज भाषा में प्रवीण हो, दक्ष हो, कुशल हो, पारंगत हो। सुंदर तानी के भेद को जाने और सौंदर्य के भेद विभेद को, अंग उपांग को, उनकी सारी अनुभाव विभाव सबको जानने वाला हो, वो ही घनानंद की कविता का भेद बता सकता है, कविता का वर्णन कर सकता है, उसकी व्याख्या और विश्लेषण कर सकता है। तो पहली पंक्ति का अर्थ हुआ कि घनानंद की कविता का वर्णन करने के लिए उस रचनाकार के पास में, उस आलोचक के पास में, उस व्याख्याता के पास में ये ये योग्यताएँ होनी चाहिए। वो महान नेही होना चाहिए, स्नेहिल हृदय का धनी होना चाहिए, ब्रजभाषा में प्रवीणता होनी चाहिए और सौंदर्य के भेद विभेद प्रभेद को जानने वाला होना चाहिए। अगली पंक्ति, जोग वियोग की रीत में कोविद भावना भेद स्वरूप को ठाने। जोग वियोग की रीत में कोविद, योग और वियोग की रीत में कोविद, कोविद कहते हैं कवि को। वो कवि, वो रचनाकार, वो व्याख्याकार, वो सृजनकार जोग और वियोग, योग और वियोग, योग माने संयोग, संयोग और वियोग की रीति को जानता हो। संयोग में कौन सी चीजें सुख देती है, वियोग में कौन सी चीजें दुख देती है, दुख और सुख, संयोग और वियोग, इनकी रीति को किस तरह से तड़पन होती है, किस तरह से मिलन होता है तो कैसे आनंद आता है, और वह बिछड़न में किस तरह से संताप में बदल जाता है, इसकी रीति को जो जानने वाला कोविद होगा, जानने वाला कवि होगा, भावना भेद स्वरूप को ठाने, भावना के भेद और स्वरूप को जो जानता हो, ठानना माने स्थिर करना, स्थापित करना।
ठाने। भावना, भेद, स्वरूप, योग और वियोग में कैसी भावना है, योग वियोग में कैसा भेद, दोनों का कैसा स्वरूप, इनको जो जानने वाला होगा, इनकी स्थापनाएँ करने वाला होगा, वो व्यक्ति घनानंद की कविता को पढ़ सकता है, उस कविता का बखान कर सकता है। चाह के रंग में भीजो ही बिछुरे मिले प्रीतम शांति ने माने। उसका जो हृदय है वो चाहत के रंग में भीगा हुआ होना चाहिए, चाहत के प्रेम के रंग में भीगा हुआ हृदय चाहिए। बिछुरे मिले प्रीतम शांति ने माने, बिछुरे मिले प्रीतम, जब तक बिछड़े हुए प्रियतम नहीं मिल जाए तब तक शांति नहीं हो, तब तक तड़पता रहे, बेचैन रहे, व्याकुल रहे, उससे मिलने के लिए प्रतिपल प्रयत्नरत रहे, वो व्यक्ति घनानंद की कविता को समझ सकता है। भाषा प्रवीण, ऊपर ब्रज भाषा प्रवीण था, नीचे भाषा प्रवीण, अपनी भाषा में, ब्रज भाषा में प्रवीणता जिसके पास में हो, सुछंद सदा, वो व्यक्ति भाषा प्रवीण सुछंद सदा रहे सो घन जी के कवित्व बखाने। जो भाषा में प्रवीण हो, सुछंद अच्छे छंद का निर्माण कर सकता हो, अच्छे छंद की पहचान रखता हो, सदा हमेशा सद, सदैव इन विशेषताओं से विभूषित व्यक्ति ही सो घन जी के कवित्व बखाने। घन जी घनानंद से घन जी जी लगा दिया क्योंकि हमारे आदर सूचक शब्द है जी। वो घनानंद जी के कवित्वों का बखान कर सकता है, घनानंद की कविता का बखान कर सकता है। ये घनानंद की कविता के लिए दूसरे रचनाकारों का लिखा हुआ सवैया है जो घनानंद की ही भाषा में लिखा है लिखने वाले ने, इसलिए <coughs> इस कवित को पढ़ते समय, <coughs> इस सवैये को पढ़ते समय आप लोग उसी तरह की दृष्टि रखें। विशेष में ये कि घनानंद की कविता उसकी विशिष्टताओं को बताते हुए घनानंद को पढ़ने के लिए पाठक की और उसके व्याख्या करने के लिए व्याख्याता की, आलोचना करने के लिए आलोचक की क्या विशेषताएं होनी चाहिए, इस पर रचनाकार ने बल दिया है और ये अपने आप में घनानंद की कविता से परिचय करवाने वाला सवैया है। ये विशेष में लिखा जा सकता है। अगला इसी कवि प्रशस्ति से अगला पद है। प्रेम सदा यति ऊंचो लहे सु कहे यही भांत की बात छकी, सुनि के सब के मन लालच दोरे पे बोरे लखे सब बुद्धि चकी, जग की कविताई के धोखे रहे यहाँ प्रवीणन की मति जात जकी, समुझे कविता घन आनंद की है आंखिन नेह की पीर तकी। घनानंद की कविता को वो ही समझ सकता है अंतिम पंक्ति देखें, समुझे कविता घन आनंद की ही आंखिन नेह की पीर तकी। घनानंद की कविता को वही व्यक्ति समझ सकता है जिसने अपने हृदय की आंखों से नेह की पीड़ा को तका है। तकना माने देखना। जिसने अपने हृदय की आंखों से नेह की पीड़ा को देखा है, महसूस किया है, पहचाना है, वो व्यक्ति घनानंद की कविता को समझ सकता है। प्रेम सदा यति ऊंचो लहे, सो कहे यही भांत की बात छकी। तृप्त होकर के इस तरह की बात जो कहता हो कि प्रेम व्यक्ति को ऊंचा उठाता है। इस संसार में प्रेम ही वो तत्व है जिसके सहारे व्यक्ति उच्चता को प्राप्त करता है, उत्कृष्टता को प्राप्त करता है, प्रकृति से संस्कृति की ओर बढ़ता है, ऊपर की ओर उन्मुख होता है। प्रेम सदा यति ऊंचो लहे, उच्चता प्रदान करता है। सो कहे यही बात की बात छकी, छकना माने तृप्त होकर, मन में मुग्ध होकर के जो इस तरह की बात करता हो कि प्रेम ही व्यक्ति को स्थान प्रदान करता है, वो व्यक्ति घनानंद की कविता को समझ सकता है। जिसको प्रेम की उच्चता का भान नहीं है, प्रेम की पवित्रता का भान नहीं है, प्रेम की ताकत का, प्रेम की क्षमता का जिसको अंदाजा नहीं है, जो उसको स्वीकार नहीं करता है, जो उसमें श्रद्धा नहीं रखता है, जो उस प्रेम में विश्वास नहीं रखता है, प्रेम तत्व को पहचानता नहीं है, उस व्यक्ति को घनानंद की कविता समझ में आ ही नहीं सकती। इसलिए पहली शर्त हो गई कि जो यही भांत की बात छकी सो कहे यही भांत, जो ऐसी बात तृप्त होकर के, मुग्ध होकर के ऐसी बात कहता हो, जिस पर विश्वास रखता हो कि प्रेम हमेशा ऊंचा उठाता है, वही व्यक्ति घनानंद की कविता को पढ़ सकता है। सुनि के सबके मन लालच दोरे पे बौरे लखें सब बुद्धि चकी। जिसकी बात को सुन करके सबके मन में लालच दौड़े, आहा इसकी बात को फिर से सुनना चाहिए, क्या शानदार बात कही है, क्या इनकी वाणी विलास है, ऐसा सबके मन में लालच दौड़े, और सुने और सुने, उनके कान तरसते हो सुनने के लिए, ऐसी बात जो करता हो। पे बोरे लखें सब बुद्धि चकी, लेकिन उसको देख करके, उस प्रेम तत्व को देख करके बोरे, बोरना माने पागल हो जाना, दीवाना हो जाना, उस पर मुग्ध हो जाए, उस पर लुब्ध हो जाए, उस पर लुट जाए उस प्रेम पे, ऐसा सब बुद्धि चकी और बुद्धि चकित रह जाए, विस्मित हो जाए, आश्चर्यचकित हो जाए, बुद्धि का बल चले नहीं और प्रेम का तत्व प्रभावी हो जाए, हृदय का तत्व प्रभावी हो जाए, मस्तिष्क है वो देखता रह जाए कि प्रेम का इतना विशाल साम्राज्य है, उसमें वो समाहित हो जाए। जग की कविता के धोखे रहें, यहाँ प्रवीणन की मति जाति जकी। जो कवि इस संसार की कविताओं के धोखे में रह जाते हैं, तेरा मेरा इसका अच्छा स्वार्थ, लोभ लालच काम क्रोध मद मोह, इनमें इस धोखे में या प्रवीणन की मति जात जकी। जब घनानंद की कविता पढ़ते हैं लोग संसार की कविताओं के धोखे में रह जाते हैं, घनानंद की कविता वो नहीं है। इसको जब पढ़ते हैं तो प्रवीण लोगों की मति भी जकी, वहीं जाकर के टिक जाती है। प्रवीण न की मत जाति जकी, जक लगाना बार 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 रिपीट होना, लेकिन वहीं आ जाना। तो प्रवीण लोगों की मति भी <coughs> जाकर के टिक जाती है। प्रवीण लोगों की मति भी उस कविता को समझने में कहीं न कहीं डगमगा जाती है। समुझे कविता घन आनंद की ही आंखिन नेह की पीर तकी। और घनानंद की कविता को वही समझ सकता है जिसने हृदय की आंखों से प्रेम की पीर को, नेह की पीड़ा को तका हो, देखा हो, जाना हो, शोधा हो, पहचाना हो। वही व्यक्ति घनानंद की कविता को पहचान सकता है, उसको पढ़ सकता है, उसको महसूस कर सकता है। दो कवित कवि प्रशस्ति से आपके पाठ्यक्रम में लगाए गए। और अब आगे प्रेम पीर वर्णन से कुछ कविता हैं, कुछ सवैये हैं। वो चूंकि हमारी राजस्थानी भाषा में हिंदी का विभाग ही राजस्थानी, वहाँ सवैया और कवित दोनों को कवित कहने की परंपरा ही रही है, छप्पे को भी कवित कहने की परंपरा रही है। इसलिए कहीं कहीं पर हम लोगों की आदत में है सवैये को भी हम कवित्त बोल जाते हैं। तो विद्यार्थियों से मैं निवेदन करता हूँ कि सवैया और कवित छंद को हिंदी के हिसाब से आप देखेंगे तो ये कवित्त है जिसको हम पहला पढ़ रहे हैं प्रेम पीर वर्णन में। इकतीस वर्णन वर्णों से आगे जब चलते हैं, पच्चीस से इकतीस तक के वर्ण है, वो वर्णिक छंद के रूप में ये कविता जाता है। सवैये का अपना भेद है, यगण भगण सगण मगण से मिल करके किस तरह से बनते हैं, अलग अलग सवैयों के भेद हैं, उसको वैसे ही पढ़ें। ये पहला कवित हम पढ़ते हैं प्रेम पीर वर्णन से। मैंने पहले आपको जानकारी दी कि घनानंद सुजान से बिछुड़ गए, वृंदावन चले गए, लेकिन उनको सुजान कभी विस्मृत उनसे हुई नहीं, भुलाई नहीं गई। उसकी सुधि हमेशा उन्हें रही, याद आती रही। राजस्थानी में कहें तो उसकी ओढ़ों को कभी वो मिटा नहीं पाए। इसलिए वो मन ही मन सोचते हैं और सुजान को संबोधित करके लिखते हैं। बहुत से कवित्व सब ये लिखे उन्होंने। ये उसी श्रृंखला का प्रेम की पीड़ा का वर्णन, पीर माने पीड़ा, प्रेम की पीड़ा का वर्णन करते हुए पहला कविता है। वहे मुस्कानी वहे मृदु बतरानी, वहे लड़की ली बानी आनी उर में अरती है। वहे गति लेन ओ बजावती ललित बेन, वहे हंसी then हियरा तेन टरती है। वहे चतुराई सु चिताई चाह बेकी छवि, वहे छेलताई न छिनक बिसरती है। और आनंद निधान प्राण प्रीतम सुजान जो की सुधि सब भांति न सु बेसुधि करती है। आनंद निधान प्राण प्रीतम सुजान जो की सुधि सब भांति न सु बेसुधि करती है। कवित्व में और सभी एक जो अंतिम पंक्ति है उसमें जाकर के कवि जिष्ट को प्रस्तुत करता है, सार को प्रस्तुत करता है, अपना मूल जो है वो सब कुछ वहां जाकर के उड़ेलता है। इसलिए हमारे विद्यार्थी अंतिम पंक्ति को पहले ध्यान में रख लें, उससे आपको पृष्ठभूमि समझ में आ जाएगी कहना क्या चाह रहा कवि। क्योंकि इन जो मुक्त रचनाएं हैं इनमें पूर्वापर संबंध नहीं होता है कि पिछले कवित्व से पिछले सवैये से अगला सवैया जुड़ा हो, क्योंकि इनमें कथा तत्व नहीं होता है। इसलिए अपने आप में ये जो चार पंक्तियां चार चरण हैं, कवित्त को चूंकि लंबा होता है इसलिए चार को आठ में लिखने की परंपरा है। आठ पंक्तियां जो आपको दिख रही हैं ये अपने आप में पूर्णता है। न तो इसके पहले इसको समझने के लिए न तो इसके पहले कविता या सवैये की जरूरत है न अंत वाले की, क्योंकि अपने आप में पूर्णता है, ये अपने आप में इतनी ही कविता है, इसका अर्थ अपने आप में यहीं तक सीमित है। इसलिए इसके संदर्भ को, इसके प्रसंग को समझने के लिए अंतिम पंक्ति से आपको यहां से आपको संदर्भ मिलेगा। आनंद निधान प्राण प्रीतम सुजान जो की सुधि सब भांति न सुन बेसुधि करती है। कवि कहता है, हे आनंद के निधान, मेरे प्राणों के प्रिय सुजान। वो अब आपको कहीं कहीं पुल्लिंग मिलेगा, कहीं कहीं स्त्रीलिंग मिलेगा। जहाँ जहाँ वो कई बार कविता में सुजान के नाम से, यानी कि अपनी नर्तकी प्रेमिका के नाम से लिखते लिखते कहीं उन्हें स्त्रीलिंग में संबोधित कर देते हैं, तो कहीं कहीं उनके ध्यान में सुजान अंत में चलते चलते कृष्ण बन गई है, घनानंद की आराधना का स्थल वो वैसे बन गई है, इसलिए वो कहीं कहीं आपको लगेगा कि वो पुल्लिंग में प्रस्तुत करते हैं। तो यहाँ पर आनंद निधान प्राण प्रीतम सुजान जो की प्राण प्रियतम सुजान, यानी यहाँ कृष्ण बन गया, वो पुल्लिंग में आ जाएगी। तो बहुत सी जगह अब आपको कहीं पुल्लिंग में कहीं स्त्रीलिंग में सुजान का नाम मिलेगा। सुधि सब भांति न सु बेसुधि करती है। उस घनानंद कहते हैं कि उस सुजान की सुधि, सुजान की याद मुझे बेसुध कर जाती है। ये ये देखिए, सुधि सब भांति ने सु बेसुधि करती है, विरोधाभास अलंकार हो गया। ये भी साथ साथ देखें, विशेष में लिखना होगा। वह मुस्कानी वह मृदु बतरानी। उस जब वियोग में चला जाता है आदमी, बिछुड़ जाता है, तो अपने प्रेमी की एक एक चीजें उसको याद आती है। घनानंद कहते हैं सुजान का वो मुस्कुराना, वहे माने वो, वो मुस्कुराना, मुस्कानी माने मुस्कुराना, वहे मुस्कानी वह मृदु बतरानी, वो मुस्कुराना, वो मीठा मीठा बोलना, वो लड़कीली बानी, वो लड़कपन की आदत, बान माने आदत, आनी उर में अरती, आकर के मेरे हृदय में, आनी माने आकर के, उर माने हृदय, अरती माने अड़ जाती है, अटक जाती है। तुम्हारा वो हंसना मुस्कुराना, मीठी मीठी बातें करना, वो लड़कपन की केलियां करना, उछलना कूदना, शरारतें करना, आकर के मेरे हृदय में एक एक घटनाएं, एक एक तुम्हारी आदतें, एक एक तुम्हारी वो शरारतें मेरे हृदय में आकर के अटक जाती हैं। दूर हैं, बिछड़े हुए हैं, फिर भी उनकी एक एक बात याद आती है। वह गति लेन, वो चलना, वो बजावती ललित बेन वीणा बुझाना, बेन माने वीणा, वो बजाना, वह हंसी देन, वो हंसना, हियरा तेन टरती है, हृदय से एक पल के लिए टलता नहीं है, वो हृदय से उतरती ही नहीं बात है। मेरा दिल उस उन बातों को भुला ही नहीं पाता। तुम्हारा चलना, तुम्हारा वीणा बजाना, तुम्हारा हंसना, सब कुछ याद आता है। वह चतुराई सु चिताई चाह बे की छवि, और वो चतुराई से, बड़ी चतुराई से दुनिया ये सोचे कि मेरी तरफ़ देखना ही नहीं चाहती, लेकिन तू चतुराई सु चिताई चाहबे, चिताई माने देखना, चाहबे की मुझे देखना चाहती थी तो बड़ी चतुराई से मुझे देख लेती थी, दुनिया को दूसरों को पता नहीं लगने देती, लेकिन तुम्हारी वो जो छवि है, तुम्हारा वो जो चित्र है, चतुराई से मुझे देखने वाला, कनखियों में से झाँक करके देखने वाला, वो वो छवि वह छेलताई ने छिनक बिस्तरी बिसरती है, विसरती माने विस्मृत होनी, तुम्हारा वो छेलापन क्षण के लिए भी विस्मृत नहीं होता है। आनंद निधान प्राण प्रीतम सुजान जू की सुधि सब भांति न सो बेसुधि करती है आनंद निधान। हे मेरे प्राण प्रियतम सुजान, तुम्हारी सुधि, तुम्हारी याद सब भांत से मुझे बेसुध करती है। तुम्हारी याद आती है तो मैं सब कुछ भूल जाता हूँ। अब आप देखिए, विरोधाभास हुआ ना, किसी की याद आने पे तो सब कुछ याद आना चाहिए, लेकिन याद आने पे बेसुध होना, सुधि आने पे बेसुधि होना, ये विरोधाभास अलंकार है। विशेष में आप लिखें कि विरोध का आभास मात्र है, बाकी सच्चाई यही है कि जब सुजान याद आ जाती है तो सब कुछ भूल जाता है, बेचैन हो जाता है, बाकी सारी चीज़ें भूल जाता है। ये प्रेम के विरह की अपनी स्थितियाँ हैं जिनका वर्णन कवि करता है। अगला सवैया देखें। भोरते साँझ लोकानन योर निहारती बावरी नेकन हारती, और साँझते भोर लो तारन ताकी तारन सो इक तारन टारती। जो कहूँ भाव तो दीठी परे घन आनंद आंसू योसर गारती, और मोहन सोहन जोहन की लगी ये रहे आँखिन के उरु आरती। मोहन सोहन जोहन की लगी ये रहे आँखिन के उरु आरती। अब अंतिम जो आँखों का आया, इसमें वर्णन है आँख का। घनानंद कहता है मेरी आँखों को ऐसी आदत पड़ गई है कि वो रात दिन तुम्हारी आरती उतारती रहती। आरती का मतलब होता है, हम जैसे देवताओं की आरती करते हैं, ओम जय जगदीश हरे आरती करें, भगवती की आरती करें, अपने अपने इष्ट देवताओं की आरती करें। आर्त शब्द से आरती बना है। आर्त माने होता है करुण पुकार। हम अपने इष्ट के सामने करुण पुकार करते हैं, अपने दर्द का बयान करते हैं, अपने दुख को वर्णित करते हैं और ये कहते हैं कि हे ईश्वर, हमारे उस कष्ट का निवारण करना। आर्त पुकार और उनसे उसमें सहायता मांगने का भाव ये आरती में रहता है। मोहन सोहन जोहन की लगी ये रहे आंखिन के उरु आरती। घनानंद कहता है मेरे आंखों के रूर में, आंखों के हृदय में एक ही आरती, एक ही आर्त पुकार है, और वो आर्त पुकार है मोहन सोहन जोहन। मोहन वो कृष्ण, सोहन, सुंदर, वो सुंदर कृष्ण, जोहन माने जोना देखना, उस कृष्ण के अपने प्रियतम के दर्शन करने की वो मन में अभिलाषा लगी रहती, वो आर्त पुकार है कि कब तुम दर्शन दोगे, और वहां पर सुजान ही है, उनका जो मोहन है वो सुजान है, वो कब उसे दिखे, कब दर्शन दे। अब सुने इसको, ये प्रसंग हो गया आपका। अब व्याख्या, भोरते सांझ लोकानन योर निहारती बावरी नेकन हारती। बावरी कौन? आंखें। घनानंद की आंखें <coughs> बोर माने सुबह, सुबह से शाम तक, <coughs> सॉरी, सुबह से शाम तक घनानंद की आंखें कानन और निहारती, जंगल की ओर देखती रहती। जिधर घनानंद निकल के आए तो कहीं उसके पास में इस जंगल से, वृंदावन में है ना, इसलिए जंगल से निकल करके कब उसकी सुजान आ जाए, कब उसका कृष्ण आ जाए, दोनों अर्थ लें। भोरते सांझ लो कानन योर निहारती बावरी नेकन हारती। ये पागल आंखें सुबह से शाम तक इस जंगल की ओर, अरण्य की ओर, वन की ओर देखती रहती है, निहारती रहती है, नेकन हारती, लेकिन हार नहीं मानती, रात दिन उधर देखती। सांझ ले भोर, देखो दिन में तो भोर से सांझ तक जंगल की ओर देखती है, अब रात हो गई, अंधेरा हो गया तो जंगल में क्या देखे, उधर कुछ दिखेगा नहीं, तो फिर क्या देखती है? सांझ ते भोर लो तारनी ताकबो, लेकिन संध्या हो गई, रात्रि हो गई, तो रात से सुबह तक तारों को देखती है, किस तारे में मेरा प्रियतम दिख जाए। ये लोक प्रवाद है कि अपना प्रियतम तारा टूटता है तो प्रियतम मिलता है, ऐसा देखती रहती है। सांझ ते भोर लो तारिन ताकबो, तारिन माने तारों को ताकती, सितारों को ताकती रहती है। सांझ ले भोर लो तारिन ताकबो, तारिन सु एक तार न टारती, उन तारों से एक पल के लिए भी तार को टालती नहीं, अपना तार, अपनी लो, अपना अपना संबंध जोड़े रखती है। जो कहूँ भाव तो दीठी परे घन आनंद आंसू नहीं ओसर गारती। जो कहूँ भाव तो दीठी परे, उसको लगता है कि कभी मेरा मन भावन दिखाई देगा मुझे। जो कहूँ भाव तो दीठी परे घन आनंद आंसू नहीं अवसर गारती। मेरा वो प्रियतम मुझे भाता हुआ, मेरे मन को सुहाने वाला, वो मुझे मिल जाए, दीठी परे मन दिख जाए, दर्शन हो जाए, दीदार हो जाए उसके। घन आनंद आंसू नहीं अवसर गारती, इसलिए आंसू भी नहीं बहाती है, क्योंकि वो अवसर को टालना नहीं चाहती। जो कहूँ भाव तो दीठी परे घन आनंद आंसू नहीं अवसर गारती। और इसका ये अर्थ भी कि जब जो आपको चाहत है वो आपको मिल जाए तो आह्लाद में आंसू आ जाते हैं। इन आंखों की स्थिति क्या है? जिसको देखना चाहती है जिसके लिए पीड़ा है, सुबह से शाम तक जंगल की ओर उसकी राह देखती है। शाम से सुबह तक तारों को ताकती रहती है कहीं मेरे प्रीतम के दर्शन हो जाए। और यदि आपका मन भाया, मन चाहा, वो प्रियतम सामने आ जाए, दिख जाए, दीठ ही परे, दिख जाए, दर्शन हो जाए उसके तो फिर क्या होगा? आँसू नहीं अवसर गारती। घनानंद कहते हैं, आँसू बहाती है, फिर आह्लाद के सुख के आँसू आ जाते हैं, फिर दर्शन नहीं कर पाती इस अवसर को, अवसर माने अवसर, मौका, इस मौके को इसमें टाल देती है, गालना मतलब खो देना, व्यर्थ में, इस अवसर को व्यर्थ में वैसे खो देती है, क्योंकि जैसे ही अपना प्रियतम इतना बड़ा आपको कोई लॉटरी लगी हो जैसे, वो आपको मिल जाए तो फिर आह्लाद में आँसू आ जाते हैं, खुशी में, अत्यधिक खुशी में अश्रुधारा बह चलती है और उससे वो दर्शन नहीं कर पाती, वो अवसर बीत जाता है। मोहन सोहन जोहन की लगी ये रहे आंखिन के उरु आरती, अपने उस मोहन को जो सुंदर है, सोहन है, सुहाना है, उस सुहाने मोहन को जोहन माने देखने के लिए इन आंखों के हृदय में हमेशा एक ही आरती, दिल से, आंखों के दिल से एक ही पुकार है, हे कृष्ण कब दर्शन दोगे, हे सुजान कब मिलोगे, कब आओगे। एक ही भाव, एक ही आर्त पुकार, एक ही करुण पुकार दिल से निकलती है। अगला देखें, सोए न सोई वो जागे न जाग, या नौखिए लाग सु आंखन लागी, देखत फूल पे भूल भरी, यह शूल रहे नित ही चित आगी, चेटक जान सजीवन मूर्ति रूप अरूप महारस पागी, कौन वियोग दशा घन आनंद मोमति संग रहे अति खागी। आंखों की स्थिति क्या है? कौन वियोग दशा घन आनंद मोमति संग रहे अति खागी। ये वियोग की जो दशा है, घनानंद कहता है इस दशा की पीड़ाएं बहुत है। सोए न सोए वो, विरह की स्थितियों में सोए न सोए वो, सोते हुए भी सो, सोता नहीं है आदमी, सोने में भी एक ही चिंता, क्योंकि चोर को हमेशा सपने में भी पुलिस दिखती है। तो जो वियोग में है, विछोह में है, उसको यदि नींद भी आती है तो सपना उसी तरह की पीड़ा का, संकट का आता है। सोए न सोई वो जागे न जाग, सोते हुए सो सोने का सुख नहीं है, जागते हुए जागने का सुख नहीं है। सोए न सोई वो जागे न जाग, जागते रहते हुए भी जागृत अवस्था में, चैतन्य अवस्था में नहीं है, शून्य अवस्था में रहता है व्यक्ति, विवेक शून्य हो जाता है, अन्य मनस्क हो जाता है। अनोखी ये लाग सु आंखें न लागी, ये मेरी आंखें अनोखी लाग से जाकर के लग गई है, अनूठी ऐसे तत्व से जाकर के ये आंखें लग गई कि जिनको न सोते हुए सोने का भान होता है, न जगते हुए जागने जैसी लगती है। इनकी स्थिति बहुत विचित्र हो गई है, विलक्षण हो गई है, अद्भुत हो गई है। देखत फूल पे भूल भरी, यह शूल रहे नित ही चित आगी। देखत फूल पे भूल भरी, ये देखती तो फूल को है, सुख को देखती है, <clears throat> लेकिन भूल से सूल रहे नित ही चित आगी। लेकिन इसको, इसके चित्त में वो सूल, वो कांटे ही चुभते हैं, आग की तरह। दिल के आगे इसको कांटे मिलते हैं, आग की तरह जलाते हैं। देखत फूल पे भूल भरी यह शूल रहे नित ही चित आगी। चित्त के आगे हृदय के सामने सूल नजर आते हैं, कांटे ही चुभते हैं। फूल को देखना चाहती है, लेकिन कांटे विरह में, वियोग में उसे दुख ही दुख मिलता है। फूल सुख का प्रतीक है, शूल दुख का प्रतीक है। चेटक जाने सजीवन मूर्ति रूप यरूप महारस पागी। चेटक अचानक, चेटक जाने सजीवन मूर्ति, अचानक से उसे लगता है कि ये सजीवन मूर्ति मेरे सामने आ गई, मेरा प्रियतम मेरे सामने आ गया। रूप या रूप महारस पागी, उसके रूप अरूप <coughs> जिसका वर्णन नहीं किया जा सकता, अद्वितीय है, जो निर्विकार है, निर्लिप्त है, उस रूप का महारस पागी, उसके महारस में जाकर के बैठ गई है। ऐसी आंखें हैं। कौन वियोग दशा घन आनंद मोमति संग रहे अति खागी। घनानंद कहता है ये वियोग की दशा में घनानंद के साथ में मोहमति संग रहे अति खागी। ये आंखें मेरी मति के साथ में रहती नहीं है, मेरी आंखें मेरे वश में नहीं हैं, मुझे इसका भान नहीं होता कि मैं क्या कर रहा हूँ, सो रहा हूँ कि जग रहा हूँ, क्या कहूँ। मुझे जिसको मैं सुख मानता हूँ वहाँ पर भी मुझे दुख मिलता है। ऐसी स्थिति वियोग के समय में होती है। तो वियोग की अंतर्दशाओं का वर्णन करने में घनानंद की कविता अपने आप में विलक्षण है, विशिष्ट है। शेष अगली कक्षा में हम देखेंगे। आज के लिए धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।